Morning students, नमस्कार, किसी भी काम सुरू करने से पहले, हमें अपने आराध्यदेव इस्वर से प्रात्ना करते हैं, तो आज संस्क्रूत विशे का अभ्यास करने से पहले, हम इस्वर स्तूति के रूप में वन्ना का अभ्यास करेंगे, वन्ना पाड का पहला स्लोक का में पठन करती ह यादेवी सर्वभूतेसु विध्यारूपेन संसिता नमतश्यै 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 नमो नम एक बार फिर से यादेवी सर्वभूतेसु विध्यारूपेन संसिता नमतश्यै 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 नमो नम अब यह जो स्लोक है उसमें दोस अक्षर साथ में दिये है तो वो में अलग करके बोलती हूँ सर्वभूतेसु विध्यारूपेन नमह तश्यै नमह तश्यै नमह तश्यै नमह तश्यै नमो नमह अब मैं उसका गुजुराती आपका अर्थ समझाती हूँ या देवी जे देवी सर्वभूतेसु बधा प्राणियों मा विध्यारूपेन विध्यारूपे संसिता रहेली चे अब ये जो स्लोके उसका हम वर्ड मीनिंग ओर त्राणियों देखेंगे यादेवी, the god dish, सर्वभुतेशु in all animals, विद्यारुपेन, in the form of learning, संसिता, एक्सिते, तश्ये, हर, नमह, बोईंग, नमह, बोईंग, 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 again and again, the godness in the form of learning in all animals, ये जो स्लोख है उसमें सरस्वती देवी की स्तूती की गई है, दूसरा स्लोख पठामी संस्कृतं नीत्यं, वदामी संस्कृतं सदा, ध्यायामी संस्कृतं सम्यकं, वंदे संस्कृत मातरं पठामी संस्कृतं नीत्यं, वदामी संस्कृतं सदा, ध्यायामी संस्कृतं सम्यकं, वंदे संस्कृत मातरं जो दोस सब्द साथ में लिखे गए है उसमें, सम अनियव संस्कृत मातरं, अब उसका गुजुराति में भावार समस्ते है, पठामी संस्कृतं नीत्यं, वदामी संस्कृतं सदा हुँ हम मिशा संस्कुत बोलुछु ध्यानामी संस्कुतम सम्यं। हुँ सारीते संस्कुतनु ध्यान दरुछु वंदे संस्कुत मातरं। हुँ सारीते संस्कुत भसारुपी माताने वंदन करुछु। अब हम हरेक सब्द का वर्ड मीनिंग और ट्रांसलेशन देखेंगें नित्यम सदा, अल्वेज पठामी, रीड, वदामी, स्पीक, शम्यक, वैल, ध्यायामी, मेडिटेट, कॉंसेंट्रेट, संस्कृत मातरम, दमदर संस्कृत लेंग्वेज, वन्दे, ब्लो Translation देखे अभी I always read Sanskrit, I always speak Sanskrit, I meditate, concentrate Sanskrit well, I blow to the mother Sanskrit language Frisikbar I always read Sanskrit, I always speak Sanskrit, I meditate, concentrate Sanskrit well, I blow to the mother Sanskrit Language ये जो second number का स्लोक है, उसमें Sanskrit का पठन करने के लिए बात की गई है अब दिस्त्रास लो सुभं करोतु कल्यानं, आरोग्यंदन संपदं, सत्रु बुद्धी विनाशाय, दीप जोती नमोस्तुते अब जोदो अक्षर अलग होते उसको दन संपदं, बुद्धी विनाशाय, दीप जोती नमोस्तु अब मैं उसका गुजराती में भावास समझाती हूँ सुभं करोतु कल्यान, अमारु मंगलकारिकर, अमारु कल्यान कर आरोग्य धन संपदं, अमने सारु आरोग्य बक्ष और अमारे धन सपदि माँ वधारोकर सत्रु बुद्धी विनास आयब अनि सत्रु अनि बुद्धी ना विनाश माटे दीप जोती नमस्तु दे ते हे दिवानी जोत तने नमन हो अब हरेक शब्द का हम वर्ड मिनिंग और ट्रांसलेशन देखते है दीप जोती O लुष्टर अब दे लेंग शुबम, औस्पियस, कल्यानम, वैल्ब विशिंग, आरोग्यम, हैल्थ, धनसंपदम, वैल्थ, करोतु, दू सत्रु बुद्धी विनाशाय फ्रॉम डिश्ट्रेक्षन ओफ एनिमी, एविल, थ्रोड ते नमह अस्तु बोईंग तो यू अबुस्कार ट्रांसलेशन O लुष्टर अब दे लेंग दू आस्पियस, वैलविशिंग, हेल्थी औवेल्थी बोईंग तो यू फर दिक्रेक्षन ओफ एनिमींग, एविल, थ्रोड़ फिर से O लुष्टर अब दे लेंग दू आस्पियस, वैलविशिंग, हेल्थी औवेल्थी बोईंग तो यू फर दिक्रेक्षन ओफ एनिमींग, इवल, थ्रोड़ अब ये जो थर्ड नमबर का स्लोख है, उसमें अंदकार को दूर करने के लिए दीब की जोद को नमन करने के लिए बात की गई है अब फोर्थ नमबर का स्लोख मुकम करोती वाचालं पंगू लगयते गिरिम यत्कृपातहं वंदे पर्मानंद मादवं मुकम करोती वाचालं पंगू लगयते गिरिम यत्कृपातहं वंदे पर्मानंद मादवं अब जो ए स्लोक में दो सब्द हे हो यत कृपा, तहम, तम, अहम, पर्मा, नंदम, माधवं अब उसका गुजुराती में भावार सम्धते हैं मुकम करोती वाचालम जेमनी कृपा थी, यत कृपा एटले के जेमनी कृपा थी, मोंगो व्यक्ती, बोलतो थाईची जेमनी कृपा थी, अपंग, व्यक्ती, पन पहाड ओडंगी सके छे तहम वंदे पर्मानंदम, तेवा पर्मानंद भगवान मिश्रूने अमारा वंदन हो अब हम हरेक्षब्द का वर्मीनी और ट्रांसलेशन देखते है याद्कृपा, whose grace, mukam, to the deng, vatchalam karoti, make speaking, paingu, to the handicap, girim, mountain, lagayati, make cross, crushing, tam, he, parmanandam, to the delightful God Shri Vishnu, अहम वंदी, I blow Of translation, I blow to the delightful God Sri Vishnu, whose grace makes the dumb speaking and gives strength of crossing a mountain to the handicapped. फिर से, I blow to the delightful God Sri Vishnu, whose grace makes the dumb speaking and gives strength of crossing a mountain to the handicapped. यह जो फोर्थ नबर का स्लोक है, उसमें भगवान विश्णु को नमन किया गया है. अब यह चारो स्लोक को आपको बार-बार रेड करना है और उसका भावर्ष समझना है और आपके सहस्कुत की नॉट्बुक में उसका वर्ड मीनिंग और ट्रांसलेशन लिखना है.